और आज से हम फिजिक्स ट्रिक्स सीरीज का अगास कर रहे हैं इस वह पिछले वीडियो लेक्ट्टर से हमारे अगर हम उनको देखते पे चलेंगे हम अब तक अपना कतना स्लेबस कवर कर चुके हैं ऑनलाइन तो हमने फिर्स जे केमस्ट्री में अपने पांच चाप्रस कम्प्रीट कर ली हैं जिन में fundamental concepts of chemistry, states of matter, atomic structure, thermodynamics और chemical kinetics शामिल है इसोंज हम चार ट्रिक वीडियो कर चुके हैं फिर्स जे केमस्ट्री की जिन में how to calculate sigma and pi bond, how to calculate electrons and proton, how to calculate oxidation number and how to learn product table शामिल है इसोंज हम साथ-साथ red spot solve कर रहे हैं और first year chemistry में 6 series हम कर चुके हैं red spot solution की second year chemistry में हम अपना the periodic table, the hydrogen fundamentals of organic chemistry, alkyne, alkyne, alkyne और benzene complete कर चुके और first year physics में हम introduction to physics और geometrical optics कम्प्रीट कर चुके यादरे students जो भी lectures हमने अब तक complete किये हैं उन तमाम के chapter wise MCQ test भी हुए online और उनकी explanation मिले हैं आपको और हमने last week से zoom classes पर NTS paper analysis टार्ट किया 2009 analysis किया जा चुका है और ये तमाम के तमाम जो videos हैं ये आपको इसी YouTube channel पर बड़े आसानी के साथ मिल जाएंगी आज की हमारी video है cross product और उसकी tricks पर यादरे students अगर आप इस video lecture को देख रहे हैं और आप हमारे whatsapp group में शामिल नहीं तो आप batch 10 bad mission के लिए 033 2243031 पर राप्ता कर सकते हैं ताके आपको respective group में एट कर दिया जाए आप इस channel के screenshot के साथ अपने नाम और college के साथ इस number में message करेंगे ताके आपको group met कर दिया जाए और तमाम previous links भी आपको भीज दिये जाएं इस वन जब हम अपनी zoom classes कर रहे थे और physics के paper का analysis कर रहे थे हम उसमें तो हमने देखा कि cross product से हमारे पास exam में एक ही year में 3 question पूछे गए थे यह most important topic था इसी लिए इसकी trick इस वक्त हमारे सामने यहां पर मौजूद है सवाल दिया जाता है a is equal to i plus 3j minus 2k into b is equal to 2i plus j minus 3k जब हमें इसे solve करना होगा exam में तो क्या trick लगा कर solve करना होगा कि direct answer आ जाए तो इसरों trick जानते हैं copies आप सबने सामने अपने रखी वी हैं और साथ साथ आप उसमें लिखते जा रहे हैं सबसे पहले आप इ minus 2 यहां से मिला आपको आपने इसे एक बाप फिर copy कर दिया अब आपने b में भी values को दो मरतबा लिखा 2 1 minus 3 2 1 minus 3 और एक मरतबा फिर copy कर दिया उसे 2 1 minus 3 अब आप जो last value है आपकी उसे cancel कर देंगे यानि इसको count नहीं करेंगे और इसको count नहीं करेंगे और अब हम इन values को इसके साथ multiply होगी यह value इसके साथ multiply होगी यह value इसके साथ multiply होगी इस तरह से आप solve करेंगा यह साथ सा solve करते हैं आप भी अपनी copies में solve कर रहें 3 multiply by 3 minus 9 हो जाएगा minus formula का आप लेंगे यहां पर minus 2 into 1 यह बन गया minus 2 minus minus plus हुआ minus 9 plus 2 answer आया minus 7 minus 2 multiply by 2 minus 4 minus 3 multiply by 1 minus 3 formula का minus लेंगे आपने minus minus plus हुआ minus 4 और plus 3 answer आया minus 1 1 into 1 आया 1 3 into 2 आया 6 formula का minus लेंगे आपने 1 minus 6 हुआ minus 5 इस वोड़ा आंसर आ गया यहां पर आपके पास क्या आया था 7 1 5 देखे आंसर कैसे बन गया 7 I 1 J 5 K तो जो आपके पास question था A is equal to I plus 3 J minus 2 K into B is equal to 2 I plus J minus 3 K इसका जवाब क्या है minus 7 I minus 1 J minus 5 K Students within minutes आपने इस सवाल को solve कर लिया और आपको कोई परिशानी नहीं होती इसको solve करने में आई एक और सवाल की practice कर लेते हैं बच्चों अब दिया हुआ है हमें 1 3 4 तो आपने लिखा 1 3 4 1 3 4 repeat कर दिया अब आपको दिया गया था 2 7 minus 5 इसको देख रहे हैं बिटे हम एक बार फिर लिख दिया 2 7 minus 5 क्या करना था sir last वाली value को cut कर देना था अब क्या करेंगे sir आपस में इनको cross multiply करेंगे 3 into minus 5 4 into 7 करेंगे जब अब इनको cross multiply करते हैं तो 3 into minus 5 बनता है minus 15 4 into 7 बनता है 28 तो यह हो गया minus 15 minus 28 minus 15 minus 28 minus minus plus होगा sign बड़ी नबर के लगेगी तो यह आगया आपके पास minus 43 4 into 2 8 है 1 into minus 5 minus 5 है minus formula का लगाया आपने minus minus plus हुआ 8 plus 5 13 1 into 1 3 into 2 6 हुआ minus की sign आपने लगा यह बन गया minus 5 और आपके पास अब जो इस सवाल का जवाब आया वो क्या होगा minus 43 I plus 13 J minus 5 K आप देखे हैं students within a minute आप इसको solve कर सकते हैं अब आपके पास जितनी भी सतरह के सवाल मौझूद है आज ही उनको solve करें solve करने के बाद 0333 2243031 पर उनके screen shots बेज़ें और यह भी बताइए कि आज का वीडियो लेक्षर आपको कैसा लगा यह tricks कितनी जादा useful थी इस वीडियो लेक्षर को अपने friends के साथ share कीजेगा ताके उन तक भी यह तमाम information पहुंचे अपना बहुत ख्याल रखेगा आप सब लोग Allah Hafiz